नमस्कार प्यारे दोस्तों, आपके अपने चैनल PCS Vani में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्सकी के प्रमुख सिद्धांतों के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ इनसे संबंधित आज तक एग्जाम में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उनके एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे। अतः आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको बता दें, CTET के एग्जाम इनसे भर भर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जिन बच्चों का नेक्स्ट टर्म एग्जाम उनके प्रश्न ना गलत हों, इस उद्देश्य से हमने यह वीडियो बनाया है। आपने यह वीडियो देख लिया तो आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, इसकी गारंटी हम लेते हैं। आइए शुरू करते हैं। जीन पियाजे के बारे में जानते हैं, इसके बाद कोहलबर्ग और वाइगोत्सकी के बारे में जानेंगे। जीन पियाजे दोस्तों स्विट्जरलैंड के थे। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, इसीलिए दोस्तों इनको विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक भी कहा जाता है। ओके, इन्होंने इसका परीक्षण दोस्तों अपने खुद के बच्चों पर किया था। दोस्तों इन्होंने बच्चों के बारे में बताया, ये तथ्य आपको याद रखने हैं। इन्होंने बच्चों के बारे में बताया कि बच्चों में जैविक परिपक्वता के साथ, ठीक है, जैविक परिपक्वता के साथ एक धारणा बनती चली जाती है। जैसे जैसे उन बढ़ते चले जाते हैं, बच्चे बड़े होते चले जाते हैं, उनमें जैविक परिपक्वता आती है, ठीक, उसके साथ ही उनकी एक धारणा बनती चली जाती है। मतलब उनका कंसेप्ट दोस्तों उनके जैविक परिपक्वता के साथ बनता है। ओके, आगे इन्होंने बताया बच्चों के बारे में कि बच्चे दोस्तों सक्रिय ज्ञान निर्माता होते हैं, यानी ज्ञान का सक्रिय रूप से निर्माण करते हैं, स्वयं के सिद्धांतों की रचना करते हैं, स्वयं के सिद्धांतों की रचना करते हैं। आपने देखा होगा बच्चा अपना स्वयं का सिद्धांत बना लेता है। इसके बाद इन्होंने बताया दोस्तों, ये डायरेक्ट एग्जाम में इससे प्रश्न पूछा गया है। इन्होंने बताया कि जो उनकी थिंकिंग होती है, उनका जो चिंतन होता है दोस्तों, वयस्कों से, ठीक है ना, प्रकार में भिन्न होता है, मात्रा में नहीं। आपको पता ही है कि भगवान ने दिमाग तो सबको दिया है, लेकिन सोचने का तरीका उसका अलग है, ठीक है ना, यानी उनका प्रकार अलग है, ठीक है, थिंकिंग का तरीका अलग है। आगे देखते हैं दोस्तों, आपको अगर इनके सिद्धांत के बारे में जानना है, ठीक है, तो कुछ इनके कीवर्ड हैं, यानी कुछ कंसेप्ट को आपको समझना पड़ेगा, तभी आप इनके संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को अच्छे से समझ पाओगे। इन्होंने दोस्तों बताया है अनुकूलन, अपने सिद्धांत में अनुकूलन बताया है। अनुकूलन का मतलब होता है दोस्तों, ठीक है, वातावरण के अनु, अनुसार अपने आप को ढालना, ठीक है। इसका इंग्लिश आप याद कर लीजिए, एडॉप्टेशन होता है, ठीक। एडॉप्ट मतलब क्या होता है, अप, अपना लेना कोई चीज़, यानी वातावरण के अनुसार अपने आप को ढाल लेना, ये होता है एडॉप्टेशन, ठीक है। इसके दो प्रक्रिया हैं दोस्तों, अनुकूलन की दो प्रक्रिया हैं, ठीक है। पहली प्रक्रिया है दोस्तों आपकी आत्मसातकरण, ठीक है, इसको इंग्लिश में एसिमिलेशन कहा जाता है, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना। आत्मसातकरण क्या है, जैसे कि मतलब आत्मसातकरण मतलब आत्मसातकरण कर लेना अपने आप को, मतलब जैसे कोई चीज़ हम जानते हैं, ठीक, या जो हमारा पूर्व ज्ञान है और उस ज्ञान को हम नए ज्ञान के साथ जोड़ लें। जैसे कि बच्चा जो होता है, तो बच्चा जैसे कि एक कौवा देखा, ठीक है, कौवे को देखा, इसके बाद जब दूसरे दिन वो देखेगा कि ये कबूतर आया वहाँ पर बैठ गया है, तो वो कबूतर को कौवा ही समझेगा, क्योंकि उन बच्चा क्या जानता है कि मतलब उसके दो पैर होते हैं, चोंच होती है एक, तो उसी को मतलब जो है जो उसको जो उसकी जानकारी है, उसका ज्ञान है, उस ज्ञान के अनुसार अपने नए ज्ञान के साथ उसको जोड़ लिया है, उसको वही समझ लिया है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। आत्मसातकरण का मतलब होता है पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना। और फिर इसके बाद दूसरा इनका है जो अनुकूलन, वो समायोजन होता है, ठीक है, एक एकोमोडेशन। समायोजन में क्या होता है, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके वातावरण के साथ तालमेल बैठाना। मतलब जैसे जो उसका पूर्व ज्ञान था कि जो कौवा है उसमें दो टांगे होती हैं, ठीक है, चोंच होती है, ऐसा दिखता है। और इसके इसके बाद दोस्तों जब उसमें परिवर्तन कर लेता है, जब ये जान लेता है कि जो मतलब कबूतर है, ठीक, उससे अलग है, जब वो दोनों बोलेंगे तो बोलने पर उनकी मतलब जो परिवर्तन हो जाएगा, वो समझ जाएगा ये अलग है वो अलग है। मतलब पूर्व ज्ञान में कुछ परिवर्तन कर लेता है, यानी पूर्व ज्ञान में चेंजेस कर लेता है, तभी दूसरी चीज़ को जान पाएगा, ठीक है। वो तो उनके साथ तालमेल बैठा करके, ठीक है, चीज़ों को जानता है। समायोजन करना मतलब है कि पूर्व ज्ञान में हम कुछ परिवर्तन करके, ठीक है ना, उसमें तालमेल बैठा लें, ओके, ये होता है। आगे चलते हैं। इन्होंने फिर आगे बताया दोस्तों, जो इनके सिद्धांत में है, साम्य धारणा यानी संतुलन, इसको संतुलन भी कहा जाता है। जो दोस्तों आपकी आत्मसातकरण और समायोजन है, इनको, इनके दोनों में, ठीक है, इन दोनों में हम सब संतुलन बैठा लेते हैं, ठीक है ना, तो वो होता है आपका साम्य धारणा या संतुलन। फिर इनका जो बेहतरीन कंसेप्ट है दोस्तों, स्कीमा, जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। स्कीमा का मतलब ये है जो हमारे, ठीक है, जो हमारे ज्ञान है, जो पहले से चीज़ें स्टोर हैं, और उसके अनुसार जब हम कोई एक कंसेप्ट बनाते हैं वो स्कीमा होती है। आपको बताते हैं, देखिए जैसे कि हमारे दिमाग में पहले से जो चीज़ें स्टोर हैं, सपोज that कि हम मम्मी ने हम बच्चे से ये कहा कि बाहर मत जाना, ठीक है, नहीं तो बाबा उठा ले जाएगा, ठीक, तो बच्चा डरेगा, बाद में भी चीज़ों को उसी तरह समझेगा। जैसे कि बचपन से जो हमारे मतलब धारणा एक बना दी जाती है माइंड में, जो चीज़ें हमारे दिमाग में स्टोर होंगी उसी के अनुसार ही चीज़ों को हम समझेंगे। जैसे कि हमारे दिमाग में ये धारणा है, ठीक, बचपन से कि आ, मतलब जो है बाहर नहीं जाना चाहिए, साधु बाबा हमें उठा ले जाते, तो मतलब बच्चा ही डरने लगता है, उसमें डरने की प्रवृत्ति आ जाती है, ठीक है। तो मतलब यही स्कीमा है कि मतलब जो उसके दिमाग में है पहले से जो चीज़ें स्टोर हैं, ठीक है, उनके अनुसार ही वो चीज़ों को जब समझने लगे तो होता है आपका स्कीमा, ओके। और स्कीमा आपकी जन्मजात होती है, ठीक है, ओके, ये बात आप याद रखेंगे, स्कीमा ये जन्मजात होती है, ठीक, ओके। इसके बाद दोस्तों आपकी जो स्कीम्स होती हैं, स्कीम्स ये भी एक कंसेप्ट होता है इसका। देखिए स्कीम में क्या होता है, व्यवहारों को, व्यवहारों का संगठित पैटर्न जिसे दोहराया जा सके। अब देखिए जैसे कि कुछ बच्चों की आदत होती है कि सुबह सुबह उठेंगे और पढ़ने लगेंगे, ठीक, और कुछ बच्चों की आदत होती है कि सुबह उठ के ही मोबाइल चलाते हैं। तो जो हम मतलब जैसे ही हम हमारा दैनिक जो कार्यकरण होता है, ठीक है ना, दैनिक दैनिक जो क्रियाकलाप होता है वही होती है आपकी स्कीम्स। ओके, जैसे कि जिन बच्चों की मतलब जो सुबह पढ़ने की आदत है तो उसकी एक वो स्कीम है। जैसे जिन बच्चों की सुबह जैसे ही उठोगे फ़ोन चलाने लगोगे तो वो आपका क्या हो गया, ठीक, वो आपकी स्कीम हो गई। तो मतलब ये जो आपके व्यवहार होते हैं एक उनका संगठित पैटर्न होता है, यानी जब डेली हम वही काम करने लगते हैं, जैसे कि हमारा डेली सुबह उठ करके मोबाइल चलाना है, ठीक है, सुबह उठ करके हम मोबाइल चलाते हैं, क्या चलाते हैं, मोबाइल, तो इसका मतलब मोबाइल चलाना ही हमारे एक स्कीम बन गई। ओके, तो ये आपका स्कीम हो गया। इसके बाद आपको देखते हैं नेक्स्ट चरण, संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ हैं, ठीक है। इन्होंने जो आगे बताया दोस्तों, मतलब ये देखिए यहाँ से इनका जो कंसेप्ट था आप समझ जाओगे जब आगे चलोगे तो ये सारी चीज़ें आगे आएंगी, ठीक, ओके। संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई हैं, आपको ये मेन पॉइंट है। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई, आपको यही याद रखना है, ये एक डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। इनके संज्ञानात्मक विकास को अवस्था का, ठीक है, सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक, ज्ञानात्मक सिद्धांत, अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने चार अवस्थाएं बताई हैं। जो बच्चों का विकास होता है अवस्था के अनुसार होता है, ठीक है। इन्होंने बच्चे का जो संज्ञान होता है, संज्ञानात्मक विकास होता है, वो अवस्था के अनुसार जैसे वो बढ़ता चला जाता है, हमने बताया ना, जैसे उनमें जैविक परिपक्वता आती है वैसे ही उनमें एक कंसेप्ट, एक धारणा बनती है, ठीक। तो इन्होंने इनकी जो पहली अवस्था थी संवेदी पेशी अवस्था, इसे इंद्रियगामक अवस्था भी कहा जाता है। अब देखिए दोस्तों, जो इनका नाम है इसी में सब कुछ छुपा है। आपने इसको समझ लिया तो आप समझ लीजिए पूरे क्वेश्चन इनसे कर पाओगे। देखिए जैसे नाम क्या है आपका, संवेदी पेशी अवस्था, यानी इंद्रियगामक, यानी जो इंद्रिय होती हैं, यानी मतलब देखिए इंद्रियों के अनुसार दोस्तों जो व्यवहार, यानी जब सीखता है बच्चा वही होता है इंद्रियगामक अवस्था, यानी जीरो से लेकर के, यानी जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था है ये दोस्तों। ये बात आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है तथ्य एग्जाम में, ठीक है। अब देखिए आपको बताते हैं, आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर करवा देंगे हम। देखिए ज्ञानेंद्रियाँ कितनी होती है, पांच होती हैं, आपको पता है। आँख, नाक, कान, जीभ, स्किन, इनके माध्यम से जब बच्चा कुछ सीखता है, इनके माध्यम से जब बच्चा कुछ सीखता है, ठीक है, तो वो आपकी संवेदी पेशी अवस्था होती है। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। इस अवस्था में क्या होता है कि बच्चे में वस्तु स्थायित्व का गुण पाया जाता है। वस्तु स्थायित्व का गुण का मतलब क्या होता है, जो दो वर्ष का बच्चा होगा, ठीक है ना, वो चीज़ों को, ठीक है ना, ये मतलब अब एक कंसेप्ट उसमें बन जाता है चीज़ों को स्थायित्व का, मतलब जैसे कि जैसे हम कोई चीज़ लिए हैं, फ़ोन लिए हैं, ठीक है, या चाबी लिए हैं, तो हमने चाबी कहीं रख दी या मतलब कह दिया ये हमने दिया ऊपर फेंक दिया हमने, तो बच्चा क्या करेगा कि वो समझ जाएगा कि वो चाबी आपके पास ही है, यानी छिपी हुई वस्तु को ढूंढ लेता है वो, उस मतलब उस चीज़ में वस्तुओं के स्थायित्व का उसमें गुण विकसित हो जाता है, कंसेप्ट एक बन जाता है। ये आपको याद रखना है, वस्तुओं का स्थायित्व का गुण इसी अवस्था में आता है, ये बिल्कुल आपको अच्छे से याद रखना है। देखिए, और ये बात तो आपको बिल्कुल स्पष्ट है ही है कि खेलना तोड़ना इस अवस्था, देखिए दो वर्ष का अवस्था अवस्था जो बच्चों की होती है उस पर क्या होता है, बच्चा चीज़ों को तोड़ेगा, ठीक है ना, तोड़ देगा, फिर उसको बनाएगा, खेलेगा, यही अवस्था होती है वो। ओके, और सबसे जो अब एग्जाम में जो पूछा जाता है, वस्तु स्थायित्व का गुण उसमें हो जाता है, चीज़ों को, छुपी हुई चीज़ों को भी ढूंढ लेता है, ठीक। जैसे आपने कहीं कोई चीज़ रख दी तो बच्चा तुरंत ढूंढ लेगा। ओके, इसके बाद दोस्तों आपको जो देखना है, हाँ दूसरी जो इनकी दूसरी स्टेज है, इससे बहुत प्रश्न बनते हैं, आपको यहीं से मतलब जो है याद रखना सारी चीज़ें। ओके, हाँ, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी इसे इंग्लिश में प्री ऑपरेशन ए, ए स्टेज भी कहा जाता है। ये दो वर्ष से सात वर्ष के लिए होती है दोस्तों। ये एज दोस्तों आपकी दो वर्ष से सात वर्ष तक होती है, ये याद रखिए, एग्जाम में ये पूछा गया है क्वेश्चन। ओके, अब आपको बताते हैं क्रिया करने से पहले की अवस्था है ये। देखिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी जो क्रिया होती है पूर्व, ठीक है ना, यानी क्रिया के पूर्व की अवस्था, ठीक, ओके, यानी क्रिया करने के पूर्व की अवस्था। इसमें क्या होता है, सामने आने वाली चीज़ों को बच्चा देख लेता है और समझ लेता है, लेकिन कोई क्रिया नहीं कर पाता है, कोई क्रिया नहीं कर पाता है, ठीक। यानी दोस्तों जैसे उसके सामने कुछ भी रखा होगा, देख लेगा, समझ लेगा, लेकिन उसमें क्रिया नहीं कर पाएगा, बता नहीं पाएगा, ठीक है ना, उसके बारे में अच्छे से। इसके बाद दोस्तों जो आपको याद रखना है, इसमें दोस्तों प्रतीकात्मकता होती है इस एज में, यानी बच्चे प्रतीकों का अच्छे प्रकार से प्रयोग कर लेते हैं, जैसे आपको समझाते हैं। अब देखिए, जैसे अब देखिए बच्चों को क्या किया, स्कूल जब देखिए दो वर्ष के बाद स्कूल जाते हैं बच्चे, दो वर्ष से सात वर्ष के बीच का अवस्था है ये, तीन वर्ष के बाद स्कूल जाते हैं, आपको पता ही है। तो बच्चों को देखिए किताबों में चित्र दिखाए जाते हैं ना, और चित्र देख करके बच्चा बाद में ये जैसे मतलब उसने भैंस का चित्र देखा, बफेलो का, ठीक है, और किसी भी चीज़ का, जैसे कोई बर्ड देखी उसमें, तो जैसे वो मतलब ओरिजिनली देखेगा, ठीक है ना, तो वो तुरंत जान जाएगा कि ये बफेलो है। तुरंत आपको मतलब जो है कहने लगेगा मम्मी ये देखो बफेलो, ठीक। तो प्रतीकों का प्रयोग अच्छे से कर लेता है, सिंबल सेज है ये, ठीक है ना, ओके। बच्चा जैसे प्रतीकों में देखेगा चीज़ों को, तुरंत उसका प्रयोग कर लेगा, जान जाएगा उन चीज़ों को, ओके। ये चीज़ आपको याद रखनी है।
हाँ, और लक्ष्य निर्देशित व्यवहार करता है बच्चा। जैसे कि बच्चे को खाना खाना है तो वो मतलब हमेशा परेशान रहेगा कि मुझे खाना ही खाना, हो सकता है कि उधर भागे और क्या कहते हैं खाना खा ले। जैसे बच्चे को दूध पीना है, ठीक है ना, तो दूध अगर पीना होगा तो बार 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 मम्मी से कहेगा मम्मी दूध दो, मम्मी दूध दो, ठीक है ना, दूध पीने के लिए परेशान रहेगा। और जो अगर किसी भी चीज़ के लिए मतलब जो है वो उसका एक लक्ष्य बना रहेगा, ठीक। तो इस मतलब लक्ष्य के निर्देशित व्यवहार होता है इसमें, ये बात आपको याद रखनी है। इसके बाद जो है देखिए दो वर्ष के दो वर्ष से मतलब जो है सात वर्ष के बीच की अवस्था आपको ये भी याद रखना है, ओके। हाँ, एक चीज़ और, जीववाद, ठीक है ना, इसमें जो है जीववाद की संकल्पना पाई जाती है। मतलब जीववाद का मतलब क्या होता है, जब सजीव और निर्जीव में अंतर न समझ पाए, यानी मतलब जो है दोस्तों आपके, ठीक, जो निर्जीव है, जो निर्जीव चीज़ें उनको सजीव समझ लेता है। अब देखिए जैसे कि हम बच्चे के लिए पापा कुछ लाते हैं, सब सपोज that कि एक गाड़ी ले आए, या एक नहीं गाड़ी नहीं समझिए आप, एक आ, कोई हॉर्स मतलब जो है एनिमल ले आए, हॉर्स ले आए, ठीक है, खिलौने वाला, खिलौने वाला एक कोई हॉर्स ले आए बच्चे के लिए, तो बच्चा क्या करेगा, उसके ऊपर बैठेगा, चल चल घोड़े चल, मतलब जो है जैसे कि खिलौना, खिलौने को वो मतलब जो है सजीव समझने लगेगा। गा, गाड़ी है तो गाड़ी को सजीव समझने लगेगा, चलाएगा उसको वो, मतलब चीज़ों को सजीव समझने लगता है, निर्जीव चीज़ों को सजीव यानी उनमें अंतर नहीं कर पाता। और एक ये चीज़ भी होती है इसमें, देखिए जैसे कि माँ है, बच्चा कहीं जा रहा है, चोट लग गई, तो जैसे दीवार से चोट लगेगी तो मतलब रोने लगेगा बच्चा, ठीक, तो माँ मतलब जो है दीवार में मार देगी, कहेगी मतलब जो जैसे मार देगी तो बच्चा शांत हो जाएगा, कह दे मतलब बच्चा ही मतलब ये समझेगा कि मतलब मेरे जैसे उसको उन्होंने मार दिया, तो इसीलिए बच्चा शांत हो जाता है, मतलब वो दीवार को भी सजीव समझने लगता है, ओके। तो मतलब इसमें जीववाद, ठीक है, की संकल्पना पाई जाती है, तथा आपको याद रखना है। सजीव जो निर्जीव होता है उसको सजीव समझ लेता है बच्चा। और इसमें अहम केंद्रितता यानी आत्म केंद्रित की प्रवृत्ति भी बच्चों में पाई जाती है। अहम केंद्रित की प्रवृत्ति पाई जाती है, मतलब जो बच्चा होता है कि इसमें अपने आप को सब कुछ समझता है, ठीक है ना, मतलब जो वो कहेगा वही सच है, जो वो समझेगा वही सच है, बाकी दुनिया सब बेकार है, ठीक। अगर बच्चे को मतलब जो है कुछ करना है, ठीक है, गाड़ी चलानी तो गाड़ी चलाएगा ही, ठीक है। अगर उसने इसको ये कह दिया कि गाड़ी नहीं है ये घोड़ा है तो घोड़ा ही है, बाकी मतलब जो आप कुछ भी कहो, यानी उस समय बच्चे ही अब जो अपने आप को समझता है, यानी बच्चा जो कहेगा वही सब कुछ है, बाकी आप बेकार हो उनके सामने, ठीक है, ये चीज़ होती है बच्चों में। अब इसके बाद हाँ, ये एक कंसेप्ट होता है आ पलटवावी, ठीक है, आ पलटावी। अब देखिए इससे आप स्पष्ट होगा कि पलट का मतलब क्या होता है, उलटना पलटना। आ का मतलब लग गया तो इसका मतलब अपोजिट हो गया। तो मतलब इसमें क्या होता है, बच्चे में उलटने पलटना नहीं सीख पाता, चीज़ों को उलटना पलटना सीख नहीं पाता है। जैसे कि हम तीन हैं, तीन को हमने आठ बना दिया तो वो बच्चा बाद में उसको जो है तीन नहीं बना पाएगा। हम तो बना दे रहे हैं लेकिन बच्चा नहीं बना पाएगा। जैसे कोई चीज़ बिगड़ गई तो उसको जो है उसी के जैसे वो नहीं बना पाएगा। कुछ भी सपोज that कि मतलब जो है दो प्लस चार है, इसके बाद दो प्लस चार क्या होता है आपका, छः होता है। लेकिन अगर बच्चे से कहा जाए चार प्लस दो करो तो बच्चा इसको मतलब ऐसे नहीं कर पाएगा, ठीक है, ओके। ये चीज़ नहीं होती है बच्चे, मतलब उसको पलट के सीख नहीं पाता है। आगे चलते हैं। हाँ, इसके बाद दोस्तों मुद्रा संप्रत्यय, ठीक है, इसमें होता, मतलब इसका ये होता है कि बच्चा मुद्राओं की भी समझ नहीं होती। यानी जैसे कि आप उसको मतलब जो है कोई नोट दो नोट दे रहे हो तो जो उसको अच्छा लगेगा वो लेगा, उससे ये मतलब नहीं होता कि जैसे सौ और पाँच सौ की नोट आपने दी तो उसको अगर सौ की नोट अच्छी लग रही, बड़ी नोट है तो वो सौ की लेगा, पाँच सौ की नहीं लेगा। उसको ये इससे मतलब नहीं कि पाँच सौ में मेरा ज़्यादा फ़ायदा है। यानी मुद्रा संप्रत्यय की अवधारणा विकसित नहीं होती है। दूरी, दूरी को भी नहीं समझ पाता, कितने कहाँ दूरी है, कौन मतलब जो जैसे कि मतलब यहाँ से एक मीटर कितना होता है, दो मीटर, मतलब ये सारी चीज़ें नहीं समझ पाता है, ठीक है। भार, ऊंचाई की योग्यता का अभाव होता है। ऊंचाई, भार, अब जैसे कि मतलब बच्चा चाहे जितनी वजन चीज़ें हो नहीं समझ पाएगा, और जैसे मतलब छोटी चीज़ है उसको भी नहीं समझ पाएगा। अब बच्चा हमेशा जैसे दो गिलास दो, जो बड़ी होगी, ठीक है ना, जैसे आपने पानी पीने के लिए दिया, दो गिलास दिया, बराबर कर दिया, लेकिन जो बड़ी होगी बच्चा लेगा तो उसको ही ना, ओके। तो ये चीज़ें होती हैं बच्चे में कंसेप्ट, इन चीज़ों का विकसित नहीं होता। इसके बाद इसमें इस एज में क्या होता है कि केंद्रीकरण पाया जाता है। बच्चे में क्या पाया जाता है, केंद्रीकरण, एक विशेष, ठीक है ना, एक विशेषता पर, ठीक है, ध्यान केंद्रित करना। मतलब बच्चे को अगर कुछ करना है तो वही करेगा। सपोज that अगर आप बच्चे को मोबाइल दे दिए तो मोबाइल में अगर बच्चा गेम खेल रहा तो फिर गेम ही खेलेगा, उसी पर ही ध्यान केंद्रित करेगा, चाहे और किसी से मतलब नहीं कि मोबाइल में हम कॉल भी कर सकते हैं और भी कुछ कर सकते हैं, मतलब सिर्फ वो गेम ही खेलेगा, ठीक, ये बात। तो उसमें एक ही चीज़ की, ठीक है, केंद्रीकरण मतलब धारणा पाई जाती है। केंद्रीकरण का मतलब ही होता है एक चीज़ में ध्यान केंद्रित करना। इसके बाद संरक्षण भी इसमें पाया जाता है। इसमें क्या होता है कि साइज और शेप में अंतर नहीं कर पाता इस एज में बच्चा, ठीक है, साइज और शेप में अंतर नहीं कर पाता, इसका संरक्षण का अभाव हो जाता होता है दोस्तों। इसमें जो वस्तुओं की मतलब जैसे बड़ी छोटी वस्तुएं नहीं समझ पाता है वो। क्रमबद्धता का अभाव होता है, ठीक है, चीज़ों को क्रमबद्ध तरीके से रख नहीं पाता है। आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई, आगे चलते हैं। हाँ, इसके बाद आगे आते हैं दोस्तों, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। देखिए मूर्त का मतलब होता है कॉन्क्रीट, यानी जो हमारे सामने दिख रहा है चीज़, ठीक है, जो हम देखते हैं वो मूर्त होती है, जो हमें नहीं दिखता है वो अमूर्त होता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का मतलब है दोस्तों कि ठीक है ना, ऐसी अवस्था जो बच्चे को मतलब जो है देख करके समझ समझ जाता है चीज़ों को, ठीक है। सात से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था होती है, आपको ये याद रखना है। सामने रखी चीज़ों को देख करके कुछ कर पाता है, उन पर चिंतन करना शुरू कर। हाँ, ये पूछा जाता है, जैसे सामने रखी चीज़ को उस पर चिंतन, पहले देखिए जो मतलब जो है आपकी पहले वाली स्टेज थी, ठीक, ये वाली स्टेज आपकी, ओके दोस्तों, ये देखिए इसमें क्या था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में क्या था कि बच्चा चीज़ों को देख लेता था, ठीक है, लेकिन क्रिया नहीं कर पाता था। चीज़ों को आप सामने रखी देख लेखा था, लेखा लेख देख लेखा ले, ठीक, क्रिया नहीं कर पाता था। लेकिन इसमें क्या होगा, चीज़ों को देख लेगा, साथ में क्रिया भी कर पाएगा। यही चीज़ देखिए, उस पहले वाली अवस्था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी क्रिया के पहले की अवस्था थी, लेकिन ये क्रिया के बाद की अवस्था, मतलब क्रिया करने वाली अवस्था। इसमें दोस्तों चीज़ों को सामने रखी देख करके उन पर चिंतन करना शुरू कर देता है, यानी चिंतन यहाँ से प्रारंभ होता है, लेकिन कैसा चिंतन, मूर्त चिंतन। आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना, मूर्त चिंतन यहाँ से स्टार्ट होता है, मूर्त यानी चीज़ों को देख करके, ओके। हाँ, इसमें दोस्तों जो आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में जो गुण, जिन चीज़ों का अभाव था, उसमें ये चीज़ों का अभाव नहीं रह जाता। जैसे इसमें अपलटवावी की जो मतलब जो है अभाव था, उसमें चीज़ों को पलट नहीं पाता था, तो इसमें पलटावी मतलब जो है हो जाता है, पल पलटावी पलटावी धारणा इसमें पाई जाती है, ठीक है। पलटावी यानी चीज़ों को पलट लेता है इधर से उधर, यानी अगर मतलब हम कहें दो प्लस चार, ठीक है ना, दो प्लस चार बराबर छः होगा, तो चार प्लस दो बराबर क्या होगा, तो बता देगा छः होगा, ठीक। यानी चीज़ों को इस समय बच्चा पल, पलट लेता है, तो इसमें पलटावी की धारणा पाई जाती। जीववाद का देखिए उसमें क्या होता था कि चीज़ों में अंतर, मतलब क्या होता था, सजीव निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता था, इसमें अंतर कर लेता है, इसमें सजीव निर्जीव का अंतर कर लेता है। मुद्रा, ठीक है, कभी मतलब इसमें पता चल जाता, बच्चा जान जाएगा कि ये दो रुपए की नोट है, ये मतलब जो है पाँच रुपए की है, ये दस रुपए की है, ठीक है। संरक्षण, संरक्षण भी कर पाता है इसमें, ठीक है, यानी जो साइज शेप में अंतर भी कर पाता है और क्रमबद्धता भी कर लेता है। इन सब की योग्यता का गुण इसमें हो जाता है, ये बात आप याद रखोगे। इन सब चीज़ की योग्यता का इसमें गुण हो जाता है, यानी चीज़ों की तुलना करना प्रारंभ कर देता है, दो चीज़ों में ये कंपेयर करना स्टार्ट कर देता है। और देखिए इसमें जो चिंतन होता है बच्चों में, वो आगमनात्मक चिंतन होता है। आगमनात्मक चिंतन का मतलब क्या है, ये अरस्तु ने इस विधि को दिया था, आपको ये भी याद रखना है। आगमनात्मक तर्कणा में क्या होता है कि बच्चा पहले इसमें उदाहरण दिए जाते हैं फिर तर्क करता है। इसमें पहले उदाहरण देंगे फिर नियम बताया जाएगा। तो बच्चे को अगर हम कोई चीज़ बता देंगे, उदाहरण किसी चीज़ का दे, किसी चीज़ का उदाहरण दे दिए तो बच्चा उसके बारे में तुरंत बता देगा, तुरंत तर्क कर जाएगा। हमने जैसे बच्चे से बताया किसी चीज़ का कोई हम कोई कंसेप्ट समझा रहे हैं, ठीक है, और हमने उदाहरण दे करके बताया तो उसके बारे में वो तर्क जरूर, उसके बारे में चीज़ें समझ जरूर जाएगा। ये चीज़ आपके अंत तुलना अंतर कर लेता है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। हाँ, जो अगली स्टेज है इनकी वो आपकी है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक। अब इसमें क्या होता है, ये इसको दोस्तों अमूर्त, ठीक है, संक्रियात्मक अवस्था भी कहा जाता है, याद रखिएगा। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था भी इसको कहा जाता है। ये 11 से लेकर के 15 वर्ष तक होती, आप समझ सकते हो 11 से यानी किशोर अवस्था की ये चाहिए। ये सर्वोच्च अवस्था है इनकी। इस पर बच्चा अमूर्त चिंतन करने लगता है। देखिए चिंतन तो उसमें प्रारंभ होता है, लेकिन मूर्त चिंतन जो आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था थी, इसमें बच्चा अमूर्त चिंतन करना है, करने लगता है और निगमनात्मक तर्कणा शुरू कर देता है। मतलब देखिए आगमनात्मक के अपोजिट होती है निगमनात्मक, इसमें पहले नियम बताए जाते हैं और फिर जो है उदाहरण दिया जाता है, ठीक। तो इसमें नियम बता करके उदाहरण देंगे तो बच्चा तुरंत समझ जाएगा। कल्पना करना शुरू कर देता है बच्चा, परिकल्पना सन, अब भाषा संप्रेषण का इसमें विकास हो जाता है, भाषा और संप्रेषण का इसमें विकास हो जाता है। ये तथ्य आपको याद रखनी है, ठीक। यानी बच्चा अब इस समय क्या हो जाता है कि वो बढ़िया से संप्रेषण करने लगता है, बातचीत बढ़िया से करने लगता है। इनमें संप्रेषण का विकास नहीं होता। आपकी जो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक, इसमें बच्चा जो है संप्रेषण करने लगता है। और अमूर्त चिंतन यानी चिंतन की अवस्था भी इसे कहा जाता है। तार्किक, तार्किक अवस्था भी इसे कहा जाता है, ठीक है, तार्किक अवस्था। ओके दोस्तों, वैज्ञानिक चिंतन करने लगता है बच्चा। इस समय जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था दोस्तों, इसमें वैज्ञानिक चिंतन भी बच्चा करने लगता है। आपको ये तथ्य याद रखना है। ओके दोस्तों, हाँ, इनसे संबंधित अन्य सिद्धांत भी हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आइए देखते हैं। अक्सर प्रश्न तो इन्हीं से पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आपकी जानकारी के लिए हम बता देते हैं। ओके दोस्तों, देखते हैं जीन पियाजे के अन्य सिद्धांत, ठीक है, जीन पियाजे के अन्य सिद्धांत, निर्माण एवं खोज का सिद्धांत इन्होंने दिया था। निर्माण एवं खोज का सिद्धांत, इसके अनुसार क्या होता है दोस्तों कि देखिए, प्रत्येक बालक अपने अनुभव को अर्थपूर्ण बनाने के लिए क्रियाशील हो जाता है, ठीक, अर्थपूर्ण बनाने के लिए क्रियाशील हो जाता है। देखिए हमने बताया ना कि जो बालक होता है इस सक्रिय ज्ञान निर्माण करता है, सक्रिय रूप से एक्टिव रहता है, ठीक है।
इसमें दोस्तों इन्होंने बताया कि पियाजे का विचार कि ज्ञानात्मक, ठीक है ना, जो ज्ञानात्मक विकास है केवल नकल न होकर के खोज पर आधारित है। इनका जो ज्ञानात्मक विकास है दोस्तों वो नकल न होकर के खोज पर आधारित है, ऐसी बात इन्होंने बताई, हमने बताया, ठीक है। इसके बाद इनका जो अन्य सिद्धांत है दोस्तों, कार्य एवं क्रिया का अर्जन, ये आपके संज्ञानात्मक विकास से ही संबंधित है, आप याद रखिएगा। कार्य एवं क्रिया का अर्जन, ठीक, प्रत्येक कार्यात्मक क्रिया एक तर्कपूर्ण विपरीत प्रभाव होता है। प्रत्येक कार्यात्मक क्रिया का एक तर्कपूर्ण विपरीत प्रभाव होता है, ये बात आपको याद रखनी है। मतलब आपको बताते हैं, जैसे कि एक मिट्टी के चक्र को दो भागों में तोड़ना और दो टूटे हुए भागों को पुनः एक चक्र में, ठीक है ना, एक पूर्ण चक्र के रूप में जोड़ना एक कार्यात्मक क्रिया है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। मतलब इन्होंने बताया कि जो कार्यात्मक क्रिया है वो तर्कपूर्ण विपरीत प्रभाव होता है। जैसे कि हमने एक मतलब बर्तन है मिट्टी का, उसको तोड़ दिया और फिर बाद में जोड़ जोड़ने लगे, ठीक है ना, तो आपकी कार्यात्मक क्रिया है, ठीक है ना, उसका विपरीत प्रभाव हो रहा है। और देखिए इन्होंने बाद में कहा कि बौद्धिक वृद्धि का केंद्र इन्हीं कार्यात्मक क्रिया का अर्जन है। जो बौद्धिक वृद्धि का केंद्र इन्हीं कार्यात्मक क्रिया का अर्जन है। देखिए जब बच्चा तोड़ेगा बनाएगा तभी तो उसके बौद्धिक, ठीक है ना, विकास होगा, बौद्धिक वृद्धि होगी उसमें। एक विकास अवस्था से दूसरे में पदार्पण के लिए दो तथ्य आवश्यक हैं। मतलब इन्होंने बताया था कि एक विकास अवस्था से दूसरी में पदार्पण यानी प्रारंभ में के लिए दो तथ्य आवश्यक हैं, आत्मसातीकरण और संतुलन स्थापित करना। देखिए इसके बारे में हमने ऊपर बता रखा, आत्मसातीकरण क्या होता है, संतुलन क्या होता है। जो सं आपको बताए थे ना दोस्तों, जो आपका अनुकूलन होता है, अनुकूलन के, ठीक है, उसमें आत्मसातीकरण आता है, ठीक है ना, आपका, और समायोजन आता है। और समायोजन और आत्मसातीकरण का, ठीक है ना, जो मतलब इनके मध्य या संतुलन बना के रखना, वो संतुलन होता है, ठीक है, ओके, ये आपको याद रखना है। आत्मसातीकरण का अर्थ है कि बालक में उपस्थित एक विचार से, ठीक है, किसी नए विचार का वस्तु का समावेश हो जाना। हमने बताया ना आत्मसातीकरण क्या होता है, इसके बारे में बता रखा है। आइए देखते हैं आगे। दोस्तों जीन पियाजे नैतिक विकास का भी सिद्धांत दिया था। एक बार पूछा गया था, आ, अभी शायद जो एग्जाम हो रहे हैं ना CTET के, उसमें भी पूछा गया था कि ये कोहलबर्ग के अलावा किसने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, कोहलबर्ग के अलावा किसने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, तो आपके जीन पियाजे ने ही नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है। आपको ये तथ्य याद रखना है, ठीक है, आपको दिमाग में बैठा लेना कि किसने दिया नैतिक विकास का सिद्धांत, तो आपके जीन पियाजे ने दिया है। ओके दोस्तों, इन्होंने दो अवस्थाएं बताई थी ना कि नैतिक विकास की, आपको बताते हैं उनके बारे में। देखिए पहली अवस्था थी इनकी दो वर्ष से आठ वर्ष तक थी ये, ये परायत्त नैतिकता की अवस्था थी। इस पे दोस्तों पियाजे के अनुरूप इस अवस्था का उद्भव बालकों में असमान अंतःक्रिया से होती है। इस काल में बच्चों में नैतिक जो नियम होते हैं निरपेक्ष होते हैं, अपरिवर्तनीय होते हैं, ठीक है ना। मतलब जो नियम होते हैं नैतिक रूप से निरपेक्ष होते हैं, अपरिवर्तनीय होते हैं। मतलब जो है जो बच्चा मानता है वही सही है। यानी बच्चे में इस समय जो नैतिक नियम होते हैं, ठीक है, वो मतलब जो है समान नहीं होते हैं, ठीक, असमान अंतरक्रिया से होता है। मतलब बच्चा जैसे कुछ करने लगेगा और उसी के अनुरूप वो चीज़ें सीखेगा। ओके, अब इसके बाद इन्होंने जो दूसरी अवस्था बताई थी ये आपकी नौ वर्ष से ग्यारह वर्ष तक, यानी स्वायत्त नैतिकता की अवस्था। देखिए पहली वाली क्या थी, परायत, यानी मतलब जो दूसरों के अनुसार, ये स्वायत्त स्वयं के अनुसार, ठीक है, नैतिकता की अवस्था होती है। अब आपको बताते हैं इसके बारे में कि बच्चा इस काल में नैतिकता के बच्चों के सब समकक्ष अर्थात मित्रों के बीच में संबंधों से विकसित होती है। बच्चे में सोचने की प्रवृत्ति होती है, नियम एवं कानून लोगों द्वारा निर्मित किए जाते हैं, ठीक है ना। देखिए पहली अवस्था थी जैसे दूसरों के मानक हो के, मतलब जब बच्चा जैसे देखेगा समझेगा, ठीक है, असमान प्रवृत्ति पाई जाती है, उसी अनुरूप व्यवहार करेगा। लेकिन इसमें क्या होता है, ठीक, कि मतलब जो है बच्चा स्वयं से, ठीक है ना, जैसे मतलब जो है आपके ये समझ सकते हो कि आ, बच्चों के समकक्ष से मित्रों के बीच संबंधों से विकसित होती है ये। बच्चे अब अपने मित्रों के साथ रहने लगता है, वो चीज़ें समझने लगता है, ठीक है ना। अब दस नौ वर्ष से ग्यारह वर्ष तक का बच्चा क्या चीज़ें समझने लगता है कि क्या सही क्या गलत है, उसके बारे में वो सोचने समझने लगता है। सोचने की प्रवृत्ति इसमें होती है बच्चों में, यानी सोचने समझने लगता है। नियम एवं कानून द्वारा निर्मित किए जाते हैं, ठीक, यानी जो नियम बन रखे हैं समाज में बच्चा उसी के अनुरूप बिहेव करेगा। ओके, आगे देखते हैं। अब यहाँ से देखिए इनके बारे में जो तथ्य थे हमने बता दिए हैं। अब एक स्कीमा के बारे में कुछ तथ्य अब आपको और बताते हैं, रुकिए एक मिनट। हाँ दोस्तों देखिए स्कीमा जो होती है, ये प्रश्न पूछा जाता है अक्सर। जो जीन पियाजे ने स्कीमा के बारे में बताया कि हमने बताया ना स्कीमा के बारे में उन्होंने क्या कहा था कि जो आपके मतलब विचार आपके मन में स्टोर हैं, यानी जो भी धारणा आपके मन में स्टोर है उसी के अनुसार वो बिहेव करता है, ठीक है ना। और देखिए उन्हीं के मतलब उसी के अनुसार अनुसार जो उसके विचारों के अनुसार ही एक धारणा बनती है। दोस्तों जो आपकी स्कीमा होती है इसी में संतुलन पाया जाता है, ठीक है। और संतुलन में आपका ये दो चीज़ें पाई जाती हैं, आपको पता है, समायोजन और आत्मसातकरण। तो आपके स्कीमा में समायोजन और आत्मसातकरण पाया जाएगा, और इनमें जब आत्मसातकरण और समायोजन पाया जाएगा तो आपका अनुकूलन भी पाया जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है कि स्कीमा में संतुलन पाया जाता है, ठीक है ना। संतुलन के बिना स्कीमा नहीं हो सकती है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे किसके बारे में जानते हैं, कोहलबर्ग के बारे में।
हाँ ये देखिए, इनके बारे में देखते हैं। लॉरेंस कोहलबर्ग का नैतिकता का सिद्धांत। ये निवासी कहाँ के थे? अमेरिका के थे। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से पूछा जा रहा है, ठीक है। इसके बाद इनका सिद्धांत है, आपको बताते हैं। पहले आपको नैतिकता के बारे में बता देते हैं, नैतिकता क्या होती है। नैतिकता का मतलब होता है सही गलत का निर्णय ले पाना। जब आप सही गलत का निर्णय ले पाते हो तो वो नैतिकता होती है, ठीक है। अब देखिए, बच्चा सामाजिक परिवेश में ही नैतिकता अनैतिकता को जानता है। यानी जो नैतिकता होती है दोस्तों वो समाज के द्वारा हो दी जाती है। यानी बच्चा समाज में रह कर के नैतिक चीज़ों को जानता है, जन्मजात नहीं होती। नैतिकता का गुण जन्मजात नहीं होता है। ये सॉरी, नैतिकता जन्म से नहीं सीखी, मतलब जो है जन्मजात नहीं सीखी जाती है। जब बच्चा समाज में आता है तभी वो नैतिकता को सीखता है। मतलब जैसे रूसो ने कहा था कि बच्चा समाज में आकर के ही भला और बुरा बनता है, अच्छा बुरा बनता है, क्योंकि सामाजिक जो समाज है हमारा वही बच्चे को सब कुछ सिखाता है। आपके अभी जब उनके बारे में पढ़ेंगे हम, वाइगोत्सकी के बारे में, उन्होंने ये बात कही भी है, ठीक है, कि समाज में रह करके ही बच्चा सब कुछ सीखता है। अब आगे देखते हैं, तो ये बात क्लियर हुई ना कि जो बच्चा सामाजिक परिवेश में ही नैतिकता और अनैतिकता सीखता है, ठीक, ओके। अब एक कंसेप्ट है आपका नैतिक दुविधा, ठीक। नैतिक दुविधा आपको इमोरल डिलेमा आपको याद रखना है। सही गलत का निर्णय न ले पाना, सही गलत का निर्णय न ले पाना, ये होता है आपका नैतिक। अब एक आपको हम कहानी सुनाते हैं। अगर जैसे कि कोई व्यक्ति है, अब जैसे कि उसकी माँ बहुत बीमार है, ठीक है, उसके पास इलाज के लिए पैसे नहीं हैं, ठीक, तो अब इलाज के लिए वो क्या करेगा, उसके पास दो ही रास्ते हैं, या तो मतलब जो है मम्मी को ऐसे छोड़ दे, मरने दे, या फिर जो है चोरी करके वो मतलब पैसा इकट्ठा करे फिर इलाज करवाए। तो दोस्तों मतलब जैसे वो मतलब अभी वो सोच रहा कि मैं चोरी करूँ कि माँ को बचाऊँ, जब वो निर्णय सही नहीं ले पाता है मतलब आदमी, मतलब वो को, कोई कोई आदमी समझ लीजिए, तो ये हो गया आपका नैतिक दुविधा। अब इसके बाद नैतिक तर्कणा क्या होती है, सही गलत का निर्णय ले पाना। मतलब जैसे उसने ये सोच लिया कि अब मुझे चोरी करना, माँ को बचाना ही है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो मतलब जो है न, सही और गलत का निर्णय ले लिया, मतलब नैतिक तर्कणा वहाँ पाई गई, ठीक है। आगे चलते हैं। इसके बाद जो इनका दोस्तों वो था सिद्धांत था, तो उसमें एक महिला थी कैरोल गिलिगन, ठीक है ना, कैरोल गिलिगन, इन्होंने इसकी आलोचना की थी इनके सिद्धांत की। इन्होंने कहा था कि इसमें जो है महिलाओं को प्राथमिकता नहीं दी गई है, पुरुषों के बारे में ज़्यादा बताया गया है। उन्होंने कहा था कि पुरुषों की नैतिकता का आधार न्याय है, जबकि महिला की नैतिकता का आधार देखभाल है। कि जो पुरुष होते हैं वो न्याय मतलब उनका आधार है नैतिकता का, यानी मतलब जस्टिस वो देखते हैं नैतिकता में, लेकिन महिलाएं देखभाल देखती हैं। जैसे ये वो जो व्यक्ति था, चोरी की अगर बात वहाँ देख लेते हैं तो पहले तो जब शुरुआत में उसने देखा कि मतलब मुझे क्या है कि वो नहीं करना है, चोरी नहीं करना, तो वहाँ पर वो क्या देख रहा था, उसका आधार न्याय था कि अगर मैं ऐसा कर लेता हूँ तो मतलब जो है मुझे पुलिस दंडित करेगी, ठीक है ना, ये मतलब गलत है, यानी किसी के साथ गलत करना ये अन्याय है। लेकिन महिलाओं में क्या प्रवृत्ति पाई जाती है कि महिलाओं देखभाल की प्रवृत्ति पाई जाती है, यानी चीज़ों को मतलब जो है आ, केयर करती हैं ज़्यादा, आप मतलब ये होता भी है, लेकिन कभी-कभी चीज़ें नहीं होती हैं। ओके, तो ये समय समय की बात है, लेकिन कैरोल गिल ने ऐसी आलोचना की थी। हाँ, आगे अब इनके स्टेजों के बारे में जानते हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। कोहलबर्ग के नैतिकता के चरण क्या हैं? इन्होंने देखिए तीन चरण दिए थे नैतिकता के, तीन चरण दिए थे, लेवल तीन बताए थे, और उन तीन लेवल में प्रत्येक लेवल की दो अवस्थाएं थी, यानी मतलब छह अवस्थाएं इन्होंने बताई थी, एग्जाम में पूछा जाता है। तो कोहलबर्ग नैतिकता की, ठीक है, छह अवस्थाएं हैं और चरण कितने हैं, लेवल कितने हैं, तीन हैं। ओके, तो ये आपको याद रखना है। हम्म, इसके बाद आगे हम्म, पूर्व लौकिक रूढ़िगत परंपरागत नैतिकता, ठीक है, का ये आधार या चरण होगा, चरण, चरण, ठीक है ना, या स्तर। अब देखिए पूर्व नैतिकता, आप पूर्व नैतिक नैतिकता या मतलब ये देखिए आप एक चीज़ याद रखिएगा कि लौकिक, परंपरागत और रूढ़िगत ये तीनों एक ही चीज़ें हैं। लौकिक का मतलब, परंपरागत का मतलब, नैतिक और सॉरी ये रूढ़िगत, ये मतलब तीनों एक ही चीज़ है, ये मतलब अलग-अलग पूछा जा सकता है। तो कन्वेंशनल आप याद कर लीजिएगा, कन्वेंशनल जब होगा तो वो परंपरागत लौकिक सभी मतलब इंग्लिश सेम होती है, आपको पता ही है। तो प्री कन्वेंशनल स्टेज यानी पूर्व रूढ़िगत नैतिकता का स्तर, तो आपका ये शुरू हो जाता है चार वर्ष से दस वर्ष के बीच, यानी चार से दस। नैतिकता देखिए इन्होंने मतलब जन्म से तो बताई नहीं थी, मतलब जब बच्चा बड़ा हो जाता तब ये समाज में नैतिकता सीखता है, तो इन्होंने इसीलिए चार वर्ष से शुरू किया है और दस वर्ष तक बताया है, पहला। ओके, अब देखिए जो इनकी पूर्व, ठीक है ना, रूढ़िगत नैतिकता का स्तर था, उस पर दो मतलब जो है चीज़ें थीं, दो अवस्थाएं भी इन्होंने बताया था, लेकिन इसके बारे में पहले जानते हैं इसमें क्या है। नैतिकता की ठीक है, उपस्थिति अनुपस्थिति होगा, ठीक है, नैतिकता की अनुपस्थिति होता है इसमें, अनुपस्थिति, नैतिकता शून्य, इस एज में क्या होता है दोस्तों, नैतिकता की अनुपस्थिति होती है। इस एज में बच्चे में नैतिकता शून्य होती है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि किस एज में मतलब जो है नैतिकता की अनुपस्थिति होती है, तो आपकी पूर्व लौकिक एज में होती है, यानी सही गलत के बारे में बच्चे को इसमें पता नहीं होता है। नैतिक जो तर्कणा होती है वो दूसरों के मानक के अनुसार, यानी बच्चा जैसा दूसरा मतलब जो है कहता है, ठीक है ना, जैसे दूसरों को देखता है उसी के अनुसार वो जो है व्यवहार करता है। मतलब इस एज में, ठीक है ना, इस स्टेज में दोस्तों नैतिकता की अनुपस्थिति होती है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसकी दो अवस्थाएं हैं, आप आपको बताते हैं। एक अवस्था है आपकी दंड एवं आज्ञा पालन की अवस्था, ठीक है। पहली जो अवस्था दंड एवं आज्ञा पालन, पालन उन्मुखता भी इसे कहा जाता है। अब देखिए इसमें क्या होता है, बच्चा इस समय दोस्तों जो नैतिकता मतलब जो नैतिकता करता है, नैतिकता दिखाता है, वो इसलिए दिखाता है कि मतलब उसको कहीं दंड ना मिल जाए, आज्ञा पालन के दृष्टिकोण मतलब से दिखाता है। अब देखिए क्यों, जैसे कि मतलब जो है आ, कुछ भी मम्मी पापा हैं और मतलब जो है कोई घर में सदस्य आया, किसी से नमस्ते करना है, या जैसे बच्चे ने नहीं नमस्ते किया तो मम्मी डांटती हैं कि अरे कि कैसे बिहेवियर कर रहे हो तुम, तुम्हारे तो तमीज़ नहीं है बात करने की, ये तमाम चीज़ें बच्चे बच्चे को मारा जाता है, ठीक। तो बच्चा उस डर के वजह से मतलब उनसे नमस्ते करता है, नैतिकता दिखाता है एक तरह की, ठीक है ना। और मतलब जो है जैसा मतलब कहते हैं, माँ कहती है कि चोरी नहीं करना चाहिए नहीं तो ऐसा हो जाएगा, तो बच्चा चोरी नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसको उस चीज़ का डर है कि अगर मैं चोरी कर लूँगा तो मम्मी मारेंगी, ठीक। तो मतलब ये है। और आज्ञा पालन का भी डर होता है कि जैसे स्कूल में देख लीजिए कि मतलब जो है एक बच्चा टीचर की आज्ञा पालन की वजह से सारे कार्य करता है, नैतिकता दिखाता है। तो मतलब ये इस एज में ये चीज़ होती है, आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। इसके बाद जो आपकी सेकंड, इस दो अवस्थाओं में जो सेकंड है आपकी साधनात्मक सापेक्षता उन्मुखता, यानी मतलब जैसे को तैसे की अवस्था होती है। मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे कि मतलब जो है किसी ने आपके साथ गलत किया तो आप भी उसके साथ गलत कर दो। मतलब आप जैसा छोटे बच्चे ने उस किसी को, आपने देखा होगा जो छोटा बच्चा होता है अगर उसने किसी को मार दिया तो मतलब जो है उसने वो भी उसी को मारेगा ज़रूर, ठीक। तो ये प्रवृत्ति पाई जाए, किसी ने किसी का पेन ले लिया तो उसको उसका पेन ले लेगा, एक दूसरे का मतलब जो है कंपटीशन होता है, एक दूसरे को मारेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं इसमें। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका आता है लौकिक परंपरागत रूढ़िगत नैतिकता, यानी मतलब इस एज में दोस्तों ये आपकी दस वर्ष से तेरह वर्ष की अवस्था होती है, ठीक। इसको कहा जाता है लौकिक परंपरागत रूढ़िगत नैतिकता, यानी मतलब तीन नाम है तो आप कोई भी नाम आ सकता है, आपको याद रखना है इन तीनों को, ठीक है। दूसरों के मानक के अनुसार सही गलत का निर्णय, यानी समाज के अनुसार। अब देखिए इस एज में दोस्तों बच्चा समाज के अनुसार, ठीक है ना, निर्णय लेता है।
पहले में क्या होता था कि जैसे कि मतलब समाज का डर, मतलब मम्मी पापा का मतलब डर रहता था और उसी के अनुसार चीज़ें करता था। इसमें समाज के अनुसार करेगा, ठीक है ना, समाज के मानक के अनुसार निर्णय लेगा। ओके, अब देखिए इसमें आपको बताते हैं दो अवस्थाएं जो एक, हम्म, अच्छा लड़का अच्छी लड़की बनने की उन्मुखता होती है, तो पहली अवस्था इसकी जो होती है, गोल्डन रूल भी इसे कहा जाता है। अब देखिए बच्चा इस समय क्या करता है कि मतलब उसमें एक प्रवृत्ति पाई जाती है, ठीक है, कि बच्चा अपने आप को अच्छा दिखाने का प्रयास करता है। वो सोचता है अच्छा नंबर ले आऊँगा तो मम्मी पापा की निगाहों में अच्छा बन जाऊँगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। इसके बाद जो है आपका, हाँ, दूसरा जो आपका अवस्था आती है इसमें कानून व्यवस्था की उन्मुखता आती है। इसमें देखिए क्या होता है कि समाज के डर से, ठीक है ना, बच्चा कानूनों का, ठीक है, पालन करता है। यानी समाज में जो चीज़ सिखाई जाती है कि आपको मतलब लाल बत्ती क्रॉस नहीं करनी है, जैसे कि मतलब लाल बत्ती जल जाए तो आपको जेब्रा क्रॉसिंग नहीं करनी है, तो बच्चा नहीं करेगा क्योंकि समाज के रूल हैं वैसे, तो समाज के रूल के अनुसार चलता है। इसमें आगे चलते हैं। इसके पश्चात आपका लास्ट वाली अवस्था इनकी आती है उत्तर परंपरागत लौकिक रूढ़िगत नैतिकता, ठीक है। अब देखिए ये तेरह वर्ष से ऊपर अवस्था होती है दोस्तों इनकी। खुद से निर्णय लेना खुद की नैतिकता, ठीक, खुद से निर्णय लेना खुद की नैतिकता होती है। ओके, यानी बच्चा अब समाज की चीज़ों को नहीं देखेगा, यानी स्वयं से निर्णय लेगा चीज़ों का। अब देखिए इसमें दो अवस्थाएँ होती हैं आपकी। पहली होती है आपकी सामाजिक अनुबंध उन्मुखता, यानी सामाजिक समझौते की अवस्था। नियम लोगों के भले के लिए है, ऐसे नियम को तोड़ देना चाहिए जिससे किसी नुकसान हो। जैसे कि अगर लाल बत्ती जल रही है उस समय कोई व्यक्ति मतलब कोई बूढ़ा है और उस समय वो बीच मतलब जो है पटरी पटरी में आ गया, तो अगर वहाँ से कोई ट्रेन आ रही है तो वो व्यक्ति क्या करेगा, उसको बचाने के लिए वो मतलब जो है जेब्रा क्रॉसिंग को क्रॉस कर जाएगा, ठीक है, वो क्योंकि स्वयं से निर्णय ले रहा है, ठीक। अगर वो सब पहले वाली अवस्था में होता, सामाजिक अवस्था में होता, यानी जो आपकी, ठीक है, ये बीच वाली अवस्था थी, पूर्व लौकिक सॉरी लौकिक अवस्था, परंपरागत अवस्था, उसमें होता तो बच्चा क्या करता कि ना जाता ना तोड़ता, लेकिन इसमें उसको बचाना है जान, ठीक है। लोग मतलब नियम लोगों के भले के लिए हैं, अगर किसी की जान जा रही है तो नियम का क्या फ़ायदा, वो ऐसा सोचने लगता है। सार्वभौमिक नैतिकता लास्ट में आता है आपका, सार्वभौमिक नैतिकता सिद्धांत उन्मुखता। इसमें क्या होता है कि इसमें खुद के मानकों के अनुसार व्यवहार करने लगता है, यानी खुद का मानक बना लेता है। अगर मतलब जो है उसको लगता है कि चीज़ सही है तो सही है, गलत है तो गलत है। अब समाज जो मानता है समाज के अनुसार नहीं चलेगा, ठीक। जैसे मतलब जो है दहेज प्रथा की बात है, दहेज दिया जाता है समाज में, तो वो मतलब उस चीज़ को नहीं मानेगा, उसको लगता है कि शायद दहेज लेना गलत है तो दहेज नहीं लेगा वो, ठीक। ये चीज़ें हो गई। तो इनके ये रोल थे दोस्तों, मतलब इन्होंने ये सारी मतलब सिद्धांत दिए थे, सारी बातें बताई थी। आगे चलते हैं। हाँ, इसके बाद ले वा, लेव वाइगोत्सकी का सिद्धांत है दोस्तों, इसके बारे में जानते हैं। लेव वाइगोत्सकी का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है। ये निवासी रूस के थे, ठीक है। बच्चा अपने समाज और संस्कृति से अंतःक्रिया करके सीखता है, ये आप सबसे मेन पॉइंट इनका याद रखना है। मतलब इन्होंने समाज और संस्कृति को प्रधानता दी थी, ठीक है। साथ में भाषा को भी आगे बताएंगे। यानी बच्चे में संज्ञानात्मक जो विकास होता है उसमें समाज और संस्कृति मेन कारक होते हैं, ठीक, और भाषा भी मेन कारक होती है। भारत जो भाषा होती है महान योगदान देती है बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में, ठीक है, ओके। अब देखिए आगे, आ, हाँ, एक चीज़ उन्होंने बताई थी कि सीखने के बाद विकास होता है। मतलब बच्चा जब सीखता है, सीखने के बाद विकास होता है, लेकिन इसी के अपोजिट जीन पियाजे ने बताया था विकास के बाद सीखता है बच्चा। जैसे कि मतलब उनकी स्टेजें देखिए, इन्होंने क्या किया था कि जैसे जीन पियाजे ने बताया था कि बच्चे जैसे उम्र के साथ बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद उनका विकास होता है। इन्होंने, इन्होंने उसका अपोजिट बताया था, ठीक है ना। इन्होंने कहा था बच्चा पहले जब सीखता है, चीज़ें जानता है, इसके बाद उसका विकास होता है, ऐसा उल्टा बताया था उनसे, उनके अपोजिट थे, ठीक है। हाँ, वाइगोत्सकी के सिद्धांत मतलब दो कॉन्सेप्ट हैं इनके सिद्धांत के, दो जो मेन है आपको बताते हैं। इन्होंने जो इनका सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत था, इसमें इन्होंने ये बताया था कि बच्चा जो है समाज के मूल्यों के अनुसार सीखता है, वैसा ही बनता है जैसा उसका समाज होता है, ठीक। जैसा समाज में सीखेगा, जैसी समाज की भाषा होगी, जैसी उसकी संस्कृति होगी, वैसे ही उसका बिहेवियर होगा। इन्होंने ये बातें बताई थी। इन्होंने उसके दो सिद्धांत दिए थे, दो रूल बताए थे कि जैसे कि बच्चा जेड पी डी का सिद्धांत अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, zone zone proximal development, zone of proximal development यानी समीपस्थ निकटता या विकास का क्षेत्र, समीपस्थ निकट विकास का क्षेत्र इन्होंने बताया था इसमें कि वास्तविक विकास और जो संभावित विकास होता है दोस्तों, उसके उसके अंतर को समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहा था इन्होंने, ठीक है ना। यानी जो है जो आपका वास्तविक विकास और जो संभावित विकास है उसके स्तर को दोस्तों इन्होंने, सॉरी, उसके अंतर को, उसके अंतर को, उसके अंतर को इन्होंने समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहा था। अब जैसे आपको बताते हैं एक एग्जाम्पल द्वारा, कि जैसे आपको मार्क्स लाने हैं, सपोज that तैंतीस परसेंट जो है उत्तीर्ण करना है, यानी क्वालिफाइंग मार्क्स तैंतीस परसेंट है, ठीक। और आप को लाना है जो मतलब सिक्सटी परसेंट लाना तो साठ, साठ लाना है, साठ नंबर, साठ, ठीक है, यानी आपका मतलब संभावित है ये, ठीक, ओके। हाँ, जो पास होना माना जाएगा तैंतीस माना अंक माना जाएगा, लेकिन जो आपको लाना है, आपने सोच रखा हमको साठ लाना है, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों जो वास्तविक है, एक मिनट रुको, हाँ, और आपने लाया, ठीक है ना, आपने ती, तीस ही लाया, ठीक, यानी अंकों की देखिए बात हो रही है। देखिए आपने वास्तविक अंक प्राप्त, वास्तविक विकास का मतलब जो आप प्राप्त कर रहे हो, यानी आप जो अंक देखिए तीस प्राप्त किए, और जो आपको देखिए जो संभावित विकास का मतलब है जो आपको लाना है, यानी साठ आपको लाना है, तो इनके बीच का जो अंतर क्या है कि मतलब जो है चाहिए कितना आपको पास करने के लिए तैंतीस, तो आपने तैंतीस नहीं ला पाए। तो अब देखिए इसमें क्या होता है कि जो आपकी समीपस्थ विकास का केंद्र होता है, इसमें सपोर्ट यानी हेल्प की सहायता से हम समीपस्थ विकास में पहुंच सकते हैं। जो समीपस्थ विकास का क्षेत्र है दोस्तों, अगर कोई उसकी हेल्प कर देता है बच्चे की, तो बच्चा वहाँ तक पहुँच सकता है, ठीक है ना। मतलब समझ में आया ना, जो आपने अंक लाए हैं वास्तविक विकास हो गया, और जो आपको लाने हैं वो, वो आपका संभावित विकास है, ओके। इसके बाद आपको देखते हैं, हाँ आगे इनका जो, हाँ इसका फोल्डिंग यानी पार्ट ढांचा भी इसे कहा जाता है, वयस्कों द्वारा दी जाने वाली टेम्परेरी हेल्प, यानी जब मतलब जो है कोई वयस्क हमसे बड़ा, बच्चे से जो बड़े व्यक्ति होता है, तो जब उसको मतलब जो है एक सहायता देता है, मतलब एक गाइडेंस दे देता है, क्षणिक जो हो, टेम्परेरी हो, मतलब जैसे उसने बता दिया आपको ऐसे करना है, एक मतलब सहारा दे दिया, तो होता है आपका ढांचा। जैसे कि घर होता, घर बनाने के लिए एक ढांचे की ज़रूरत होती है, जैसे घर बनाने के लिए एक ये इसका फोल्डिंग की ज़रूरत होती है, तो सेम उसी तरह बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए, उसके विकास के लिए वयस्कों की गाइडेंस की ज़रूरत होगी, तभी उसका विकास होता है, ऐसा इन्होंने कहा था। हाँ, इन्होंने देखिए भाषा के बारे में भी अपने कुछ विचार दिए थे, इसकी भी जान लीजिए। इन्होंने कहा था कि भाषा चिंतन शुरू से अलग होते हैं, जो भाषा और चिंतन होता है वो शुरू से अलग होते हैं, लेकिन बाद में एक साथ चलते हैं। जो भाषा और चिंतन होते हैं उन्होंने कहा शुरू में अलग अलग होते हैं, यानी बच्चे में जो चिंतन होता अलग होता, भाषा का विकास अलग होता है, लेकिन बाद में एक साथ हो जाते हैं। पहले पहले भाषा बाद में विचार, यानी उन्होंने पहले बताया था पहले भाषा का विकास होता है बाद में, ठीक है।
विचार आते हैं। तो इसी का जस्ट अपोजिट क्या कहा था उन्होंने जीन पियाजे ने कि पहले विचार हो आते हैं फिर बाद में भाषा, यानी जो है विचारों के बाद भाषा का विकास होता है। लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं कहा था कि पहले भाषा आती, भाषा के बाद विकास होता है, सब विचार थिंक यानी मतलब जो है थिंकिंग शुरू करता है बच्चा। भाषा संज्ञानात्मक विकास को महत्वपूर्ण एवं सुगम बनाती है। जो संज्ञानात्मक विकास होता है उसको महत्वपूर्ण एवं सुगम बनाती है कौन? भाषा। इन्होंने ऐसी बात कही थी, ठीक है। इन्होंने दोस्तों निज भाषा एवं आंतरिक भाषा का सिद्धांत भी दिया था। इन्हें आंतरिक निज भाषा आंतरिक भाषा के बारे में बताया था कि अपने ही कार्यों को निर्देशित करने के लिए जो भाषा होती है वो निज भाषा होती है। यानी जैसे अपने आप में बच्चा कभी कभी बोलने लगता है, गुनगुनाने लगता है, जैसे हम कोई काम करते लगते हैं, कर, करते करते कुछ बोलने लगते हैं अपने आप में, अरे हमें यार ये करना है, ये करना है, तो मतलब ये हो गया आपका अपने आप से बोलना, ठीक है ना, अपने वो हो गया आपका आंतरिक भाषा एवं निज भाषा, ठीक। सीखने के लिए सांस्कृतिक उपकरण इन्होंने बताए थे, मैप बताया था, लैंग्वेज बताया था और कैलकुलेटर बताया था, ठीक है ना। जीन पियाजे और वाइगोत्स्की ने बताया था सक्रिय तरीके से बच्चा सीखता है, ठीक है ना, इन्होंने तो बताया था सक्रिय तरीके से बच्चा सीखता है। तो ये इनके सिद्धांत थे। अब देखिए वीडियो लंबा हो गया है तो इनसे संबंधित जो भी प्रश्न है वो नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे। Okay, thanks for watching this video, have a good day.